नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel exam studio पर। दोस्तों तीन जनवरी दो हज़ार इक्कीस जो S S B head constable ministerial का पेपर हुआ था, वो पेपर हम इस वीडियो के अंदर आपके साथ शेयर करने वाले हैं। एक से पचास तक जो क्वेश्चन पूछे गए थे उसका वीडियो हमने पहले बना दिया है। अगर आपने अभी तक वो नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में जाकर उस आप उस वीडियो को देख सकते हो। इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में हमने उसका लिंक दे रखा है, वहाँ पर आप जाकर देख सकते हो। इस वीडियो में हम बावन नंबर से शुरू करने वाले हैं क्वेश्चन। बावन से सौ तक के क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछे गए थे उनका विद आंसर की हम आपको दिखाने वाले हैं कि किस प्रकार के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए थे। तो यहाँ पर पूछा गया था तीन चार पाँच छः एवं आठ से विभाजित होने वाले एक शुद्ध वर्ग का संख्या सर्वनिम्न मान है। तो ये पूछा गया था, तो इसका जो सही जवाब है आपका वो है तीन हज़ार छः सौ। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एक चोर को पकड़ने के लिए दौड़ता हुआ एक पुलिस वाला उससे एक सौ चौवालीस मीटर पीछे है। पुलिस वाला एक चोर प्रति मिनट इक्कीस मिनट एवं पंद्रह मिनट पर दौड़ते हुए पुलिस वाला चोर को कितने समय में पकड़ लेगा। ठीक है दोस्तों, तो क्वेश्चन आपको सोल्व करना है, हम सिर्फ आपके आंसर इसमें बता रहे हैं। तो इसका जो सही जवाब आएगा वो आएगा आपका उन्नीस मिनट। अगला क्वेश्चन, इसका जो आपका सही जवाब निकल कर आएगा वो आएगा आपका सी, यानी कि तीन। अगला क्वेश्चन, इसको आप पढ़ लेना, तो इसका जो आपका सही जवाब निकल कर आएगा वो आएगा आप यहाँ पर बी। अगला क्वेश्चन है, स्थिर पानी में चार पॉइंट पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की गति से एक नाव खेते हुए रमेश एक स्थान तक जाकर वापस आता है। यदि नदी की गति एक पॉइंट पाँच किलोमीटर प्रति घंटा है तो पुलिस तो पूरी यात्रा में उसकी औसत गति पता करें। तो इसका जो सही जवाब आपका आपका आएगा वो आएगा चार किलोमीटर प्रति घंटे। अगला क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा गया था, तो इसका जो सही जवाब आएगा वो आएगा आपका यहाँ पर सी। और अट्ठावन का जो क्वेश्चन पूछा गया था आप पढ़ लीजिए, अगर हम क्वेश्चन पूरा पढ़ेंगे तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो इसका जो सही जवाब था वो आपका नवासी यहाँ पर निकल कर आएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे बड़ा भाग है। ठीक है, तो ये पूछा गया था, तो उनसठ का जो सही जवाब आपका वो आएगा यहाँ पर बी। अगला क्वेश्चन पूछा है, तीन नलों की त्रिज्याएं क्रमशः दे रखी हैं, तो इसका जो सही जवाब आपका सोल्व करके पता चलेगा आपको, तो आपका आएगा यहाँ पर आंसर टी सी छत्तीस मिनट। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, तेरह सत्ताईस पचपन नाइन्टी सेवन वन फिफ्टी थ्री, तो अगला पद क्या आएगा, यानी कि रीजनिंग से क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसका जो सही जवाब आपका यहाँ पर आएगा वो आएगा बी। अगला क्वेश्चन है, पचास, साठ, पचहत्तर, ninety seven, one eighty four, ये सभी मान दे रखे हैं। तो इसमें आपको क्या बताना है, यहाँ पर आपको बताना है सही उत्तर चुने जो क्रम को पूरा करेगा। तो इसका जो सही आपका आंसर आएगा वो आपका आएगा बी, एक सौ इकतीस पॉइंट छः सौ पच्चीस। अगला क्वेश्चन रीजनिंग का, X X Y X Y Y X Y X X Y, तो कौन सा इसमें यहाँ पर इसको भरेगा ये यहाँ पर पूछा गया है। तो इसका जो सही जवाब है वो आपका आएगा सी। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, इसी प्रकार का क्वेश्चन पूछा गया था जो अभी ऊपर बताया है, तो इसका जो जवाब आएगा ए। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, कौन सी उत्तराकृति प्रश्नाकृति को पैटर्न को पूर्ण करेगी, तो कौन सी उत्तराकृति इसको पूरा करेगी, तो इसका जो जवाब है आपका वो आएगा डी। अगला क्वेश्चन है, प्रश्न आकृति दे रखी है और उत्तर उत्तराकृति आपको बताना है कि कौन सी इसको पूरा करेगी, तो सिक्सटी सेवन में आपका आएगा ए, ए इसको पूरा करेगी। अगला क्वेश्चन था, कौन सी जोड़ी दूसरों से संबंधित नहीं है, तो इसमें आपका सही जवाब है वो है आपका डी, बीस और इक्कीस। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, कौन सी जोड़ी दूसरों से संबंधित नहीं है, सेम वैसा ही सवाल है, तो इसका जो आपका आंसर आएगा बी। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, जैसे ये इससे संबंधित है वैसे ही इससे संबंधित क्या होगा, तो इसका जो सही जवाब है वो आपका सी। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, कौन सी जोड़ी दूसरों से संबंधित नहीं है। अगला क्वेश्चन है, प्रश्न आकृति का सही प्रतिबिंब दर्शाएगी, यानी कि मिरर से क्वेश्चन रीजनिंग में पूछे गए थे, तो इसका जो सही जवाब आपका, आपको इसका प्रतिबिंब बताना है, तो इसका सही जवाब आपका आएगा ए। अगला क्वेश्चन सेम क्वेश्चन, इसमें भी आपको प्रतिबिंब बताना है कि नीचे कांच लगा हुआ है, ऊपर इस प्रकार की तस्वीर है, तो कांच में यह किस प्रकार से दिखाई देगी, तो इसका जो सही जवाब आपका वो आएगा सी। अगला क्वेश्चन है, निम्न चित्र में त्रिभुजों की संख्या बताएं, तो आपको यहाँ पर त्रिभुजों की संख्या काउंट करके बतानी थी, तो यहाँ पर आपका जो आंसर निकल कर आएगा वो आपका आएगा ट्वेंटी नाइन। अगला क्वेश्चन, प्रश्न आकृति और उत्तराकृति, ठीक है दोस्तों, तो इसका जो सही जवाब था आपका वो आपका आएगा डी। अगला क्वेश्चन है, संख्याओं के निम्न क्रम में से कौन सा अंक दाहिने छोर से उन उन्नीसवें स्थान के अंक के दाहिने सातवें स्थान पर है, तो ये भी रीजनिंग का क्वेश्चन है, तो इसका जो आपका सही जवाब है वो है आपका सी, तीन।
अगला क्वेश्चन है कथन और निष्कर्ष के। कथन, सभी शहर कस्बे होते हैं, कुछ शहर गांव होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप इसको सोल्व करके देखना। इसमें ये निष्कर्ष दे रखे हैं और इसमें बताना है कि कौन सा निष्कर्ष इसका सही है। तो इसका जो आपका सही जवाब आएगा वो आएगा ए, केवल निष्कर्ष तीन सही होता है। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है छियासी का, मूल अवस्था, उत्तर अवस्था, उत्तम अवस्था। ठीक है दोस्तों, यानी कि ये आपके हिंदी से क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक है, तो इसमें पूछा गया कि उपरोक्त में से विशेषण की तुलनात्मक रूप से तीन अवस्थाएं दी गई हैं, रिक्त स्थानों पर कौन से विशेषण शब्दों की पूर्ति हो सकती है, उत्तर का चयन कीजिए। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर जो आपका छियासी का आंसर है वो आपका डी, उपरोक्त में से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन है, जिसका हाथ बहुत तेज चलता हो उसको क्या कहते हैं? यानी कि वन वर्ड आपको पूछा गया था हिंदी में, तो इसका जो सही आपका बी, बी इसका सही जवाब है। अगला हिंदी का पूछा क्वेश्चन पूछा गया था लजीला बेशरम, तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर है वो आपका बी। क्वेश्चन को आप अच्छे से पढ़ लेना, तो इसका जो सही जवाब आपका है वो आएगा बी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है जो पर्यायवाची नहीं है उसका चयन कीजिए। इसका जो पर्यायवाची नहीं है उसको आपको चयन करना है, तो इसका जो सही जवाब था आपका वो था यहाँ पर डी। अगले क्वेश्चन दोस्तों, ये सेकंड पेपर पिछली बार हुआ था S S B head constable ministerial जो वैकेंसी थी उसमें दो पेपर हुए थे। तो सेकंड क्वेश्चन डिस्क्रिप्टिव पेपर था, लिखित पेपर था, उसमें चार क्वेश्चन आए थे। लेकिन अब की बार नोटिफिकेशन में सेकंड पेपर के बारे में कुछ भी नहीं दे रखा है, तो सिर्फ फर्स्ट पेपर के बारे में ही दे रखा है। तो सेकंड क्वेश्चन सेकंड पेपर में इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए थे जो कि लिखित पेपर था। अगला क्वेश्चन दोस्तों, मुँह पे रंग ना डारो गिरिधारी श्याम। तो इसमें आपको क्या बताना है कि रेखांकित अक्षरों में लिखित शब्दों के लिए सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प को चुनना था आपको। तो इसमें जो सही जवाब आपका वो आएगा यहाँ पर बी। ठीक है दोस्तों, छियासी में आपका जो आंसर आएगा वो आपका आएगा बी। तो ये सभी question S S B head constable ministerial में पूछे गए थे, तो आप इनके आंसर देख लेना और आपको पता चल जाएगा कि किस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए थे। हिंदी के क्वेश्चन भी पूछे गए थे और यहाँ पर रीजनिंग के भी क्वेश्चन पूछे गए थे, सभी क्वेश्चन यहाँ पर पूछे गए थे।
तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको जो पेपर तीन जनवरी दो हज़ार इक्कीस को पूछा गया था वो पूरा पेपर आपके समझ में आ गया होगा कि किस प्रकार से एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे गए थे। तो दोस्तों इसमें इंग्लिश का जो क्वेश्चन पूछे गए थे पाँच से सात जो भी दस क्वेश्चन पूछे गए थे वो यहाँ पर पीडीएफ में मिस है। ठीक है दोस्तों, तो आप इंग्लिश का कहीं से देख लेना। बाकी जो भी सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे गए थे वो मैंने सभी इस वीडियो के अंदर करा दिए हैं, आप देख लेना कि किस किस लेवल के क्वेश्चन पूछे गए थे, कहाँ से क्वेश्चन पूछे गए थे। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों Exam Studio के सामने रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाना न भूलें और लाइक करना न भूलें। धन्यवाद।